नाउ आपने देखा होगा बहुत से आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं जहां पर बताया जा रहा है कि China ने मिसाइल्स की वर्षा कर दी है Taiwan की तरफ। यहां पर आप देख पाओगे China People's Liberation Army rains literally बारिश कर दी है ballistic मिसाइल्स की टुवर्ड्स Taiwan. और Taiwan में आज के समय जैसे हम इंडिया में कहते हैं डर का माहौल है, क्योंकि देखिए इनको पता नहीं कौन सा मिसाइल किस शहर पे कहां पर गिर जाएगा, क्योंकि सारे मिसाइल बिल्कुल Taiwan के ऊपर से होकर गुजर रहे हैं। और अभी के लिए तो देखा जा रहा है कि 11 के 11 मिसाइल बिल्कुल Taiwan को पार करके Taiwan के पीछे का जो सी है वहां पर जा रहे हैं। अभी मैं आपको समझाता हूं, देखो यहाँ पे आप देख पाओगे ये Taiwan का मैप है, ये यहाँ पर China हो गया। ये जो लोकेशन है ना, ये यहाँ पर China ने सेट कर दिया और लगातार यहाँ से मिसाइल लॉन्च होते हैं और सीधा यहाँ पे इनका ब्लास्ट हो रहा है। ये एक ज्यादा अच्छी रिप्रेजेंटेशन है। China यहाँ पर यूज कर रहा है D F five B missile. ये China कहता है कि इनके शॉर्ट रेंज मिसाइल है, ये एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है, मतलब कि China अगर चाहे तो न्यूक्लियर वॉरहेड यहाँ पर माउंट कर सकता है। ऑब्वियसली अभी यहाँ पर कोई न्यूक्लियर वॉरहेड माउंट नहीं किया गया। तो इस तरीके से जो China का मेनलैंड है यहाँ से लगातार ये लोग मिसाइल दाग रहे हैं। कई वीडियो सामने आई हैं कि किस तरीके से मिसाइल दागे जा रहे हैं और आप इमेजिन कर सकते हैं Taiwan की पब्लिक में आज के समय क्या पैनिक होगा, क्योंकि जब मिसाइल सीधा इनके ऊपर से गुजरता है तो यहाँ पर जो एयर डिफेंस सिस्टम है एक्टिव हो जाती है, आर्मी एक्टिव हो जाती है, क्योंकि आपको पता नहीं कि कब कोई मिसाइल की जो ट्रेजेक्टरी है ये सीधा Taiwan की धरती पर ही गिर जाए। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि China ये सब क्यों कर रहा है। अगर मान लीजिए ये अभी China करेगा, आने वाले चार दिन तक China ये सब करके साइकोलॉजिकली Taiwan को तोड़ने की कोशिश करेगा। ये आप कह लीजिए एक फॉर्म ऑफ टेररिज्म ही है। China काफी हद तक टेरराइज कर रहा है Taiwan के लोगों को। Taiwan के लोगों ने नैन्सी पेलोसी के अगेंस्ट काफी नारे लगाए, ये कहा कि get out of here, we don't need you. Again ये मैं आपको आर्टिकल दिखा रहा हूं फॉक्स न्यूज का, ये एक बहुत ही फेमस अमेरिकन न्यूज आउटलेट है। नैन्सी पेलोसी जब विजिट कर रही थी तो कई Taiwan के लोगों को लगा कि ये यहाँ पर वॉर स्टार्ट करवा देगी, यूएस बाद में Taiwan के डिफेंस पे आएगा नहीं, Taiwan के लोगों को खुद ही अपनी रक्षा करनी पड़ेगी। ना अब आप यहाँ पर पूछोगे Taiwan में ऐसी इमेजेस सामने क्यों आई, नैन्सी पेलोसी की विजिट को लेकर ऐसे प्रोटेस्ट क्यों हुए? देखो प्रॉब्लम मैं कहूंगा यहां पर आती है कि यूएसए में ना एक डिसाइसिव लीडर नहीं है। लीडर देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता रहा हूं, मंगोलों ने कई सदियां बिता दी नोमैड्स की तरह, कुछ खास उन्होंने किया नहीं। फिर एक दिन चंगेज खान जैसा लीडर आया, उसने मंगोल एम्पायर को इतना फैला दिया, उसके बाद एक के बाद एक उनके कई लीडर आए और मंगोल एम्पायर ने कई सदियों तक एशिया इवन यूरोप के पार्ट्स को डोमिनेट किया। ये होती है लीडर की पावर। एक लीडर अगर आपका सही निकल गया तो मंगोल्स जो काफी कम आबादी के एक एथनिक ट्राइब थे, ये लोग पूरे एशिया को कॉन्कर कर सकते हैं। यूएसए में प्रॉब्लम यही है कि दुनिया को समझ नहीं आता कि इनकी लीडरशिप कहना क्या चाहती है, इनकी एक्चुअल पॉलिसी क्या है, क्योंकि एक दिन यूएस कुछ कहता है, बाद में यूएसए की सरकार का कोई विंग होगा वो अपनी बात को कट कर देगा। अब फॉर एग्जाम्पल नैन्सी पेलोसी गई Taiwan में, जो बाइडन इस विजिट के खिलाफ थे। और सबसे अजीब बात देखिए, माइक पॉम्पेयो, माइक पॉम्पेयो आपको याद होगा डोनाल्ड ट्रंप के टाइम में यूएसए के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, मतलब कि आप कह लीजिए यूएसए के विदेश मंत्री थे। इन्होंने जो बाइडन की आलोचना करी, क्यों? क्योंकि जो बाइडन ने वार्निंग दी थी पेलोसी को कि प्लीज आप Taiwan ना जाइए। इन्होंने कहा कि क्या मैसेज सेंड कर रहे हो, दुनिया क्या सोचेगी, क्वाड क्या सोचेगा हमारे बारे में कि यूएस इंटरनली इतना बटा हुआ है पेलोसी की विजिट को लेकर। हालांकि बाद में जब पेलोसी एक बार चली गई तो यूएस की नेवी कमिटेड थी कि हम इनको डिफेंड करेंगे, मगर उसके बियॉन्ड आप अगर जाओ कि अगर मान लो China ने Taiwan पर अटैक कर दिया पेलोसी की विजिट खत्म होने के बाद, पेलोसी तो वापस यूएस आ गई, उसके बाद अगर मान लो China ने एक के बाद एक मिसाइल अगर दाग दिए Taiwan पर, तब यूएस क्या करेगा? तब क्या यूएस China के डिफेंस में आएगा? अब इसको लेकर भी कोई प्रॉपर लीडरशिप है नहीं यूएसए में। आप सबको याद होगा जो बाइडन ने आज से कई महीनों पहले काफी बार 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 ये रिपीट करके कहा था कि अगर China ने अटैक किया Taiwan को तो यूएस मिलिटरीली रिस्पॉन्ड करेगा।
अजीब बात देखिए, अमेरिका का मीडिया कह रहा है कि व्हाइट हाउस, जहां पर बेसिकली जो बाइडन रहते हैं, जिनकी सरकार व्हाइट हाउस से चलती है, व्हाइट हाउस ने बाद में कहा कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, हमारे यहाँ कोई पॉलिसी चेंज नहीं हुआ। ये चीज कई बार देखी गई, जो बाइडन ने कई बार बोला कि हम Taiwan को बैक करेंगे, बाद में व्हाइट हाउस ने खुद ही अपने प्रेसिडेंट की जो स्टेटमेंट है इसको कैंसिल कर दिया। अब ये सब जो न्यूज हम इंडियंस पढ़ रहे हैं, Taiwan के लोग भी पढ़ते होंगे, वहां पे शौक होगा। इन लोगों ने खुद ही डिसाइड नहीं किया कि इनको करना क्या है, ये खुद कुछ कमिटमेंट करना नहीं चाहते। और फिर जो रिसेंट एग्जाम्पल हुआ Ukraine का, ये देखकर Taiwan जैसे जो कंट्रीज हैं वो भी चौंक गए होंगे कि यूएसए ने बिल्कुल हाथ पीछे खींच लिए और दूर दूर से अब Taiwan को ये मिसाइल वगैरह सेंड कर रहे हैं। और पीछे से चुपचाप रशिया बहुत सारा एरिया Ukraine का कैप्चर कर चुका है। एक भी यूएस सोल्जर्स, यूएस गवर्नमेंट ने खुद नहीं भेजा Ukraine में। अब बीच में Taiwan ने यह भी कोशिश करी कि इनके पास न्यूक्लियर वेपन्स आ जाए, इस पर बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए थे। Taiwan ने बहुत जोर लगाया, यूएसए में बड़ा प्रेशर डाला कि कुछ न्यूक्लियर वेपन्स ही हमको दे दो, हम उसे डरा देंगे, China को धमका देंगे कि अगर आपने हम पे अटैक कर दिया, कोई मिसाइल हम पे गिरा तो हम भी जवाब देंगे, इससे एक डेटरेंट सा क्रिएट हो जाएगा। यूएस यहां पर भी नहीं माना, यूएसए ने कह दिया कि ये नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी का वायलेशन होगा। तो सिंस यूएस इतना ज्यादा इनडिसाइसिव है, यूएस की तरफ से आप कह लीजिए कोई प्रॉपर पॉलिसी हमको समझ नहीं आती कि है क्या Taiwan को लेकर। China बड़ा कॉन्फिडेंट फील कर रहा है कि अभी के लिए तो Taiwan को जितना टेरराइज करना है कर लो, खूब मिसाइल इनके आसपास मार लो, एक आध मिसाइल अगर लग भी गया ना तब भी यूएसए ने कुछ खास नहीं करना। हाँ ये अलग बात है, मैं कहूंगा कि अगर मान लो बिल्कुल China Taiwan पर चढ़ाई करना स्टार्ट कर देता है और अपनी मिलिट्री भेजता है तो हो सकता है may be US weapons provide करे Taiwan को या फिर और तरफ से प्रेशर बिल्डअप करने की कोशिश करे, that might be possible. मगर जो ये मिसाइल स्ट्राइक्स हैं इनका क्या होगा? तो देखिए आने वाले चार दिन बहुत ज्यादा टेंशन वाले होंगे Taiwan के लिए। और मैं उम्मीद यहाँ पर यही कर रहा हूँ कि China जो ये लाइव फायरिंग कर रहा है मिसाइल की, कोई मिसाइल Taiwan को लग ना जाए, कोई सिविलियंस की यहाँ पर डेथ ना हो जाए। ये Taiwan के लिए खराब होगा, ग्लोबल इकोनॉमी के लिए खराब होगा। I hope in the end.